Hello everyone, welcome to our YouTube channel Fabulous Edu. So our today's topic is voice. हमारा आज का जो टॉपिक है वो है वॉइस। सो वॉइस जो है डिवाइड है एक्टिव वॉइस में एंड पैसिव वॉइस में। So active voice and passive voice को करने से पहले हम वॉइस को समझ लेते हैं कि वॉइस क्या है। When you express your feeling और इमोशन, जब आप अपने फीलिंग और इमोशंस को बताते हैं तो वो एक आप वॉइस के थ्रू ही बताते हैं। तो वॉइस अगर हम इसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं तो इसका जो मीनिंग होता है वो होता है आवाज़। तो वो आवाज़ जो है या तो आपकी एक्टिव वॉइस में होगी या फिर वो होगी आपकी पैसिव वॉइस में। तो इसी चीज़ को हम यहाँ पे समझते हैं। हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो है active voice. So active voice को किसी वर्ब को एक्टिव वॉइस में तब कहा जाता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु सब्जेक्ट के रूप में कुछ करता है। जैसे हम ये सब याद ना करके अगर आप ये एक लाइन भी याद रखते हैं, when we focus on the subject, जब हमारा फोकस होता है सिर्फ सब्जेक्ट के ऊपर तो वो आपकी एक्टिव वॉइस होती है, ठीक है। सो यहाँ पे जो आपका ही है और आई है ये आपका क्या है, सब्जेक्ट है। और अभी हमने यहाँ पर फोकस किस पर किया हुआ है, सब्जेक्ट पे किया हुआ है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक्टिव वॉइस। अब बात हम कर लेते हैं पैसिव वॉइस की। तो जब किसी वाक्य में या हम कह सकते हैं जब किसी सेंटेंस में आप सब्जेक्ट की अपेक्षा ऑब्जेक्ट को ज़्यादा महत्व देते हैं, या फिर एक सिंपल लाइन है when we focus on the object, जब हम फोकस करते हैं ऑब्जेक्ट के ऊपर, जैसे कि the door is opened by him, the door is opened by him, he opens the door, ये ही आपका सेंटेंस था और हमने इसी को पैसिव वॉइस बनाया। तो यहाँ पर जो आपका डोर है, द डोर, ये आपका ऑब्जेक्ट है। तो देन हमने यूज़ किया हेल्पिंग वर्ब। द डोर जो है वो सिंगुलर है या प्लूरल है वो डिपेंड करता है आपको। यही मेन आपका यह है कि ऑब्जेक्ट आपको पहचानना है, सिंगुलर है या प्लूरल है, उसके अकॉर्डिंग आपकी हेल्पिंग वर्ब लगती है। देन आपने यूज़ किया है वर्ब की थर्ड फॉर्म, आपने फिर यूज़ किया है वर्ब की third form, then by and then him, he जो है चेंज हो गया हिम में। ऐसे ही हम बात कर लेते हैं दूसरे एग्जाम्पल की, आई राइट अ लेटर, तो a letter is written by me. तो यहाँ पे अ लेटर जो है, अ लेटर जो है ये आपका सिंगुलर है, इसीलिए आपने हेल्पिंग वर्ब जो यूज़ करी है वो इज़ यूज़ की है, एंड देन आपने वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ की है, and then by me, I का चेंज हो जाएगा बाय मी में। तो डिपेंड सी एक सिंपल सा आप सेंटेंस के थ्रू भी आप समझ सकते हैं। सब फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलती हूँ खाना खा लिया तूने, खाना खा लिया तूने, तो यहाँ पे मैंने खाने को पहले महत्व दिया है, मैं जो मेरा जो सब्जेक्ट है वो मैं बाद बाद में ले गई हूँ। और अगर मैं बोलती हूँ आपने खाना खा लिया, तो वहाँ पे मैंने सब्जेक्ट को पहले रखा और ऑब्जेक्ट को मैंने बाद में यूज़ किया है। अब बात कर लेते हैं आप ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में कैसे चेंज करेंगे। तो ये एक बहुत ही सिंपल फॉर्मेट यहाँ पे भी दिया है। मी है तो आप उसको आई में चेंज करेंगे, यू है तो यू ही रहेगा, हर का शी हो जाता है, दैम का दे हो जाएगा, अस का वी हो जाता है, हिम जो है वो ही में चेंज हो जाएगा, एंड हुम जो है वो आपका हु में चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट है जब आपको सब्जेक्ट दिया हुआ है सेंटेंस में और आपको ऑब्जेक्ट में उसको चेंज करना है, देन आप सिंपल है वो भी सेम आई है तो मी में हो जाएगा उससे पहले, लेकिन आपको बाय लगाना पड़ेगा। यू का है तो बाय यू आप यूज़ करेंगे, शी है तो बाय हर आप यूज़ करेंगे, दे है तो बाय देम आप यूज़ करेंगे, वी का बाय अस हो जाएगा, ही है तो बाय हिम हो जाएगा, हु है तो बाय होम हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर रूल्स की। फॉर सेंटेंसेस या for sentence containing request, advice and other we will use you are requested या यू आर एडवाइस टू या फिर यू आर ऑर्डर टू, ठीक है। Note always remove please and kind if they are given in the sentence. अगर आप सेंटेंस में देखते हैं कि प्लीज़ आपको दिया गया है तो आपको वहाँ से वो रिमूव करके वो आपको, आप वो डिपेंड करता है कि सेंटेंस में बोला क्या जा रहा है। या तो आप उसको वहाँ पर उस सेंटेंस में आपको एडवाइस की बात होगी या फिर ऑर्डर की बात होगी या फिर रिक्वेस्ट की। तो ये रिमूव करके आपको डिपेंड करता है आप किस तरीके से चेंज करेंगे। अगर प्लीज़ दिया है तो आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं, देन आपको यूज़ करना है you are requested, you are requested to do my a favour tonight. Second example है get out of my house. तो ये सेंटेंस से ही समझ में आ रहा है कि कोई आपको ऑर्डर दे रहा है कि आप यहाँ से निकल जाओ, तो ये आपके लिए ऑर्डर है। तो ऑर्डर है तो आपको जब ऑप्शंस दिए होंगे तो यू आर ऑर्डर आपका स्टार्ट होगा सेंटेंस, तो आप वहीं से उसको टिक कर सकते हैं, तो वो आपका करेक्ट आंसर होगा। सो, इसका करेक्ट जो सेंटेंस होगा वो हो जाएगा you are order to get out of my house, right. अब हम बात करते हैं यहाँ पे हम जो है बहुत ही एक you know एक बड़े तरीके से हम इसको याद नहीं करेंगे कि हम किस तरीके से चेंज करेंगे। अगर आपका प्रेजेंट टेंस है, सिंपल टेंस है या कंटिन्यू है या परफेक्ट है, इस तरीके से हम इसको नहीं करते हैं। एक सिंपल फॉर्मेट है, हम इसी को लर्न करते हैं, इसी को हम याद करते हैं और इसी के थ्रू आप पैसिव वॉइस को बना लेंगे, राइट। अगर आप देखते हैं कि सेंटेंस में आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी गई है, ठीक है। अगर सेंटेंस में आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी है तो आपका पैसिव वॉइस जब आप उसको चेंज करेंगे तो वो इज एम आर और वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी। हम, हमें पता है जब भी हम पैसिव यूज़ करते हैं या पैसिव वॉइस हम बनाते हैं तो उसमें आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज़ करनी पड़ेगी। लेकिन इसकी, इसको आप एक और चीज़ है जिसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लाइक अगर सेंटेंस में लिखा है गया, गई या गए, कि ये काम उनके द्वारा किया गया, या तो इस तरीके से आप इसको पहचान सकते हैं आपकी पैसिव वॉइस है। सेकंड है, अगर सेंटेंस में आपको दिया गया है इज़ एम आर, तो आपको बिल्कुल आप ये याद कर लें कि इज़ एम आर दिया है तो इज़ एम आर है तो उसके साथ आपको बीइंग लगाना है एंड then verb की थर्ड फॉर्म यूज़ करनी है। अगर सेंटेंस में आपके सेकेंड फॉर्म है तो आप उसे चेंज करेंगे वॉज एंड वर में। अगर वॉज वर है तो वॉज एंड वर्ब, उसके साथ आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, बीइंग यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। इस चीज़ में आप देख लीजिए जो आपका प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस होता है, एक ये वाला और एक आपका हो गया पास्ट कंटिन्यू, दोनों में ही क्या होता है, जो हमारी वर्ब होती है, जो हमारी एक्शन वर्ब्स होती है, उनके साथ हम I N G लगाते हैं। तो आपको अगर ये एकदम क्लियर है कि जहाँ आप देखें इज़ एम आर है या वर्ब के साथ I N G use हो रहा है, वॉज वर के साथ या इज़ एम आर के साथ, तो उस सेंटेंस में पैसिव वॉइस में आपका बीइंग होगा, तो वो ही आपका करेक्ट जो है सेंटेंस होगा, राइट। उसके बाद हम बात कर लेते हैं हैज़ एंड हैव। अगर आप देखते हैं कि आपको सेंटेंस में, अगर सेंटेंस में दिया गया है हैज़, हैव या हैड, तो वहाँ पे भी आप जब पैसिव वॉइस बनाएंगे तो हैज़, हैव एंड हैड, इन तीनों के साथ आपको बीइंग दिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर सेंटेंस में will and शैल दिया है एक्टिव वॉइस में, तो उसको जब आप पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे, विल और शैल के साथ क्या हो जाएगा, आपको बी लगाना है एंड then verb की थर्ड फॉर्म इसमें लगेगी ही लगेगी, राइट। सेकंड है, जब आप देखेंगे कि सेंटेंस में विल और शैल प्लस हैव है, तो वहाँ पे आपको यूज़ करना है will and shall and then have been. ये आपके पास फोर हैं जो रिमेन एज इट इज़ ऐसे ही रहेंगे, इनको हम चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। अगर will shall be है, नो चेंज, इन चारों के साथ कोई चेंज नहीं होगा। तो हम नेक्स्ट टॉपिक की बात कर लेते हैं। ट्रिक नंबर फर्स्ट, अगर आप देखते हैं सेंटेंस में दिया गया है ही नोज मी, राइट, अगर सेंटेंस में दिया है ही नोज मी, तो we always use to with know, हम वहाँ पे बाय यूज़ नहीं करेंगे, राइट। अगर आप देखेंगे, अगर इवन आपको सेंटेंस में वहाँ पे ऑप्शन में, अ, मिलेगा भी बाय के साथ, अगर वहाँ पर आपको दे देंगे बाय, तो वो आपका सेंटेंस जो होगा वो इनकरेक्ट होगा। तो आपको याद रखना है, अगर नो आता है तो उसके साथ आपको टू यूज़ करना है।
ठीक है, इसको आपने किस तरीके से पैसिव वॉइस में बनाया, आपने देखा मी जो है वो आई में चेंज हो गया, राइट। आई जो है, आई हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे तो आई के साथ एम लगेगा, हमने नो की जो फॉर्म लगाई थर्ड फॉर्म लगा दी है, और ही जो है आप यहाँ देख सकते हैं ही जो है किस में चेंज है, हिम में, तो ही किसमें चेंज हो गया, हिम में। तो यही आपका करेक्ट आंसर है, यही करेक्ट सेंटेंस है आपका। ट्रिक नंबर सेकेंड, अगर आप देखते हैं कि आपका जो सेंटेंस है, जो एक्टिव वॉइस जो है वो आपकी प्रेजेंट कंटिन्यू है या पास्ट कंटिन्यू है, वहाँ पर आपको पता है कि वर्ब के साथ आपके साथ आईएनजी होगा, वहाँ आपको क्या करना है, मेन वर्ब जो है, जो आपकी हेल्पिंग वर्ब जो है वो आप यूज़ करेंगे, देन बीइंग, एंड उसके साथ आपकी थर्ड फॉर्म ही आएगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ दिया गया है वी आर प्लेइंग क्रिकेट, तो वी आर प्लेइंग क्रिकेट आपको इससे पता चल रहा है कि ये आपका प्रेजेंट, प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस है, आईएनजी वर्ब है। तो आपको पता है कि आपने, अगर आपको याद है कि इज एम आर अगर है वर्ब के साथ अगर आईएनजी वर्ब है तो वहाँ पे आपको बीइंग लगाना है। तो आप देख सकते हैं आपको क्या करना है, आपको ऑब्जेक्ट उठाना है, आपने ऑब्जेक्ट यहाँ लिखा, देन आप यहाँ पे वी को आपने चेंज किया तो वो अस में चेंज हो गया। अब क्रिकेट जो है वो क्या है, सिंगुलर है, उसके अकॉर्डिंग आपने हेल्पिंग वर्ब लगाई इज़, एंड आपको पता है अगर आर प्लेइंग है तो उसमें बीइंग लगाना है, तो इसके बाद आपको लगाना पड़ेगा बीइंग एंड देन वर्ब की आपको लगानी पड़ेगी third form and then by us. तो ये आपका सेंटेंस जो हो गया पैसिव वॉइस में इसको आपने चेंज कर दिया है। नाउ ट्रिक नंबर थर्ड, अगर आपको सेंटेंस में, आई टोल्ड यू पहले भी हमने ये डिस्कस किया है, अगर सेंटेंस में हैज़ हैव हैड ये तीनों दिए हैं तो उसे जब आप पैसिव वॉइस में बनाएंगे तो उसके साथ आपको क्या लगाना पड़ेगा, बीन लगाना पड़ेगा। For example I have bought, for example I have bought the book that you were talking about. ठीक है, इसमें हमें एक चीज़ और क्लियर हो जाएगी, वो आप देख सकते हैं यहाँ पर आई हैव बॉट, जो बॉट है ना ये आपकी मेन वर्ब है। ठीक है, अगर, अ, हमने स्कूल में कैसे पढ़ा था, ये आपका सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपकी वर्ब है एंड देन ये ऑब्जेक्ट है। तो हम ऑब्जेक्ट को यहाँ ले जाएंगे, सब्जेक्ट को यहाँ ले जाएंगे, वर्ब आपकी जो है वो यहाँ रहेगी, ये ऑब्जेक्ट हो गया एंड देन ये आपका सब्जेक्ट हो गया। ठीक है, यही हमने पढ़ा था। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें हमें तो ये था, हमें ये पता है कि हम जो लास्ट का जो है वो हम पहले ले आते हैं एंड ये है जो चीज़ होती है ये हम उसको लास्ट में ले जाते हैं, बाद में यूज़ करते हैं। तो इसमें आपको क्या देखना है ना, इसमें ये है आपकी जो मेन वर्ब है, जो बॉट है वो है आपकी मेन वर्ब, तो इसके जस्ट बाद वाला जो है वो आपका ऑब्जेक्ट है, देन आपको इसका, इसको यहीं से स्टार्ट करना होगा। जैसे the book that you were talking about it, ठीक है, it that you were talking about it has been bought by me, ठीक है, it has been bought by me, वो मेरे द्वारा खरीदी गई। तो यहाँ पे क्या है, आपने ये बुक जो है वो सिंगुलर है, इसलिए क्या है आपने यूज़ किया है यहाँ पे हैज़ बीन, then verb की third form and then by me. I जो है वो आपका किसमें चेंज हो गया है, मी में। अब हम बात करते हैं ट्रिक नंबर फोर की। Trick number four, double object, we use object which comes after main verb, जो कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं एक बार, और हम फिर से इसको चीज़ को, इस, उस चीज़ को हम यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। सपोज़ यहाँ लिखा है, एग्जाम्पल है I teach English to him. Sentences जो हैं ये दोनों, दोनों ही सेंटेंस करेक्ट है, बट हमें कहते हैं ना, हमें जो हमारी जो वर्ब है उसी, उस जो हमारी मेन वर्ब है उसके जस्ट बाद वाला जो हमारा ऑब्जेक्ट है हम उसको यूज़ करते हैं। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा English is taught to him by me. तो ये आपका करेक्ट आंसर है। अब बात कर लेते हैं हम ट्रिक नंबर फाइव की। ट्रिक नंबर फाइव में आपको क्या देखना है, इनकम्प्लीट स्टेटमेंट दी गई होती है और वॉइस क्वेश्चन, तो आपको उसे किस तरीके से करना है। यहाँ पे दिया हुआ है they have done, they have done what, ये चीज़ तो हमें नहीं पता ना उन्होंने क्या किया, तो किया तो क्या, कुछ काम ही किया होगा। तो the work has been done, ये आपका <clears throat> ये आपका एकदम इनकरेक्ट है, ये आपका इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि ना तो यहाँ पर आपको टू दिया है ना बाय, और टू आपको पता है कि नॉन एक्शन जो आपके एक्शन वर्ड वर्ड जो होते हैं उन्हीं वर्ब्स के साथ ही आप टू बाय यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर ना तो टू है ना बाय है। The work has been done to them, तो आपका ये भी सेंटेंस नहीं हो सकता। The work has been done by them, क्योंकि यहाँ काम की बात हुई है, the work, तो उन्होंने ऑफकोर्स ही बात है कि उन्होंने कुछ काम ही किया होगा। Something has been done by them, तो this is also not correct sentence. अब हम बात कर लेते हैं ट्रिक नंबर सिक्स की। ट्रिक नंबर सिक्स जो है आपका वो है अंडरस्टूड स्टेटमेंट। जब आपको, अ, से आपको एग्ज़ाम में क्या मिलेगा, कुछ ऐसी अंडरस्टूड स्टेटमेंट दे देंगे, बट आपको वहाँ पे भी घुमा के देंगे कि आप उसका पैसिव वॉइस बना लो, ठीक है, पैसिव वॉइस बनाओ, बट किस तरीके से, तो वहाँ पे वो कंफ्यूज करने के लिए दे देंगे आपको, जैसे कि समवन अरेस्टेड हिम लाइक, तो यहाँ पे हमें अभी हम फिलहाल इस एग्जाम को, एग्जाम्पल को समझ लेते हैं। ही वॉज अरेस्टेड, तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक दिया है समवन अरेस्टेड हिम या the police arrested him. He was arrested, उसे अरेस्ट कर लिया गया, ठीक है, गया गई गया एंड वर्ब की थर्ड फॉर्म, यही इनकी मतलब पहचान होती है, आप इस तरीके से पहचान सकते हैं पैसिव वॉइस। तो उसे अरेस्टेड किया गया, तो किसके द्वारा किया गया, तो ये अंडरस्टूड है, तो द पुलिस अरेस्टेड हिम, किसने उसको अरेस्ट किया, पुलिस ने अरेस्ट किया। समवन जो है ये आपका गलत है, करेक्ट जो आपका आंसर है वो है द पुलिस अरेस्टेड हिम।
नाउ हम बात कर लेते हैं ट्रिक नंबर सेवन की, how to select object in passive. Preposition plus object, we use preposition according to sense. ठीक है, जो कि हमने पहले भी डिस्कस किया है। अगर आपका एक्शन वर्ब है, एक्शन वर्ब के साथ आपको बाय यूज़ करना है एंड विदाउट एक्शन वर्ब के साथ आपको टू यूज़ करना है। यहाँ पर एग्जाम्पल दो दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। I did that work, that work was done by me. तो ये आपका एक्शन वर्ब है, इसलिए आपने यहाँ पर बाय यूज़ किया है। एंड आप याद रखें नो के साथ जो है आपको टू लगाना है, नो के साथ आपको टू लगाना है, तो ये आपकी एक्शन वर्ब नहीं है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल है I know them, तो देम का किस में चेंज हो गया, ठीक है, आप यहाँ पे इस टेबल पे देख सकते हैं देम जो है वो किसमें चेंज हो रहा है, देम आपका जो है वो किसमें चेंज हो रहा है, आप यहाँ देख सकते हैं देम जो है चेंज किसमें हो रहा है, दे। तो यहाँ क्या है I know them, तो आपने देम को पिक किया तो देम किसमें चेंज हो गया, दे। अब दे क्या है, सिंगुलर है या प्लूरल है, तो वो आपका प्लूरल है, तो उसके अकॉर्डिंग आपने हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे यूज़ की आर। एंड then आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करनी है तो आपने यूज़ किया नो, नोन टू मी, तो they are known to me, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। एंड नॉन जो है this is not an action verb. अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ सेंटेंस की। प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट, ठीक है, अगर आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही ज़्यादा आप एक्टिव वॉइस सेंटेंसेस को पैसिव में चेंज कर पाएंगे, या पैसिव वॉइस सेंटेंसेस जो आपको दिए गए होंगे उनको आप एक्टिव में चेंज कर पाएंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं हु नोज़ यू. तो हु नोज़ यू का आप देखना है, जो हु है वो किस में आपको चेंज, चेंज होता है, हु जो है वो चेंज होता है हुम में। अब आपको पता है कि नो जो होता है, नो है वो आपका बाय के साथ नहीं होता, टू के साथ ही होता है। तो ना तो टू इस सेंटेंस में है, ना ही फर्स्ट में है एंड ना ही सेकंड में है। तो हमें ज़्यादा नहीं सोचना, आपने देखा टू है तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका थर्ड, ये आपका करेक्ट आंसर है। अब हम बात कर लेते हैं सेकंड क्वेश्चन की। They sell construction material, they sell construction material. अब हमें पता है कि ये आपका प्रेजेंट सिंपल टेंस है, इंडेफिनिट टेंस है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको पिक करना है मटेरियल या कंस्ट्रक्शन। मटेरियल या कंस्ट्रक्शन, तो ये भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। आपको पहले क्या यूज़ करना है, क्योंकि ये सेल जो है ये आपकी क्या है, मेन वर्ब है, मेन वर्ब के बाद ही आपको कंस्ट्रक्शन दिया है, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन जो है आपको कंस्ट्रक्शन पहले पिक करना है, तो कंस्ट्रक्शन जो है वो आपका यहाँ चारों में ही है, कंस्ट्रक्शन मटेरियल। अब ये प्रेजेंट सिंपल है आपका, सिंपल टेंस है। इसमें क्या करना है आपको, उस, अ, अ, वर्ब की अगर फर्स्ट फॉर्म जहाँ दी गई होती है तो वहाँ हम क्या करते हैं, हम यूज़ करते हैं is am are and then verb की थर्ड फॉर्म। अब इज़ एम आर हमें पता है हम यूज़ करते हैं, तो हम देख लेते हैं इज़ एम आर आपका सेकंड में भी है एंड इज़ एम आर आपका थर्ड में भी है। तो यहाँ तक आप देखें इस इन दोनों में, तो ये दोनों ही सेंटेंस आपके करेक्ट हैं, सेकंड भी और थर्ड भी। अब हमें पता है इज़ एम आर हमें यूज़ करना है, देन हमें थर्ड फॉर्म यूज़ करनी है वर्ब की। अब यहाँ तो थर्ड फॉर्म नहीं है ना, थर्ड फॉर्म आपकी किसमें है, थर्ड फॉर्म जो है वो आपकी थर्ड में है, तो ये बाय देम ये आपका करेक्ट आंसर है। दे जो है वो आपको पता है किसमें चेंज हो जाता है, देम में, तो आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो है थर्ड। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है हमारा where were they playing the cricket match. तो वेयर जो है, क्योंकि ये इंटरोगेटिव है, ये तो चेंज नहीं होगा, वेयर आपका फर्स्ट नंबर पे आपका वेयर ही लगेगा। एंड then आपको क्या पिक करना है, आपको पिक करना है दिस वन ऑब्जेक्ट आपको पिक करना है। तो वेयर हमारा चारों में है। अब हमें पिक करना है क्या, द क्रिकेट मैच। हाँ, लेकिन एक और चीज़, ये इंटरोगेटिव है तो आपको देखना है वर, वर जो है वो चेंज होगा। अब आपको ऑब्जेक्ट आपने उठा लिया यहाँ से, ये आपने ऑब्जेक्ट पिक किया है, उससे पहले आपको इंटरोगेटिव इसको बनाने के लिए इसे चेंज करना पड़ेगा। अब ये क्या है, सिंगुलर है, तो उसके लिए आपको वॉज यूज, वॉज यूज़ करना पड़ेगा। तो आपका जो correct answer, the cricket match, ठीक है, द क्रिकेट मैच, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सिंगुलर। तो उसके लिए हमें सबसे पहले वेयर यूज़ करना पड़ेगा। तो आपका ना तो ये करेक्ट है ना ही ये करेक्ट है, तो आपका जो करेक्ट है वो कौन सा है वो आपको देखना है। अब आप, आपने देख लिया वेयर वॉज, अब आपने देखा वेयर वॉज, वेयर वॉज तक आपका, यहाँ तक आपका सेंटेंस जो है where was the cricket match, यहाँ तक आपका सेंटेंस जो है वो एकदम करेक्ट है। वेयर, अब आपको देखना है इनमें से क्या, जो क्रिकेट मैच है वो सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो सिंगुलर के अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब यूज़ करनी है, तो सिंगुलर है तो आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे, वॉज, ठीक है, वॉज यूज़ करना पड़ेगा, right. Where were the cricket match या फिर where was the cricket match. अब आपको देखना है कि यहाँ जो है, यहाँ जो है आपका जो सेंटेंस है, सॉरी यहाँ जो है ये मिस्टेक है, इधर आपको, इधर जो है इस सेंटेंस में आपको क्या करना होगा ना, ये आपका वेयर वॉज, यहाँ पे वर नहीं आएगा, इधर आएगा where, where was, this one, where, where, <clears throat> हम बात करते थे इधर, तो हाँ हम यहाँ पे थे, राइट, सॉरी, हम थे यहाँ पे। तो where was the cricket match being played, because यहाँ पे आपने देखा वॉज वर जहाँ पे होता है वहाँ पे वर्ब के साथ आई एन जी होता है, और वाई आई एन जी है तो वहाँ पर आपका बीइंग लगेगा। तो this is correct answer, but यहाँ पे आपको ये बाय मिस्टेक वर है, यहाँ पे आपको वॉज लिखना पड़ेगा क्योंकि जो मैच है वो आपका सिंगुलर है, प्लूरल नहीं है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर नेक्स्ट, नेक्स्ट, uh, सेंटेंस की, they think before you speak. Think before you speak, तो यहाँ पे कोई आपको एडवाइस कर रहा है, एडवाइस कर रहा है तो हम इसमें ज़्यादा नहीं सोचेंगे, एडवाइस है तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा you are advice to think before you speak. Next जो हमारा क्वेश्चन है वो है someone is following us. So us जो है वो चेंज हो जाएगा वी में, ठीक है। अगर आप अस को चेंज करते हैं सपोज, तो ये हो जाएगा वी में, राइट। समवन जो है बाय समवन, एंड then उससे उसके बाद क्या आप उसे वी के बाद हमें क्या यूज़ करना है, बिकॉज ये आपका प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस है तो वी के साथ हम यूज़ करेंगे आर। वी आर बीइंग, तो हमें पता है वी आर बीइंग है, वी आर बीइंग के बाद हमें क्या यूज़ करना है, वी आर बीइंग के बाद आप यूज़ करोगे वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो वी, वी आर, तो ये हो जाएगा क्या, we are being, we are being then verb की थर्ड फॉर्म, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा second, we are being followed by someone. Now next question is please enter by the left door. ठीक है, यहाँ पे किसी ने आपको रिक्वेस्ट किया है तो रिक्वेस्ट किया है तो इन चार, इन तीनों में से ऑप्शन में से तो कोई भी नहीं होगा, तो आपके पास ऑप्शन बचता है कौन सा, फर्स्ट। तो correct answer is first. Now next question is we expect good news. <clears throat> So good news जो है, ठीक है, हम बात कर लेते हैं गुड न्यूज़। गुड न्यूज़ को हमने पिक किया पहले, ठीक है, मान लीजिए हम गुड न्यूज़ यहाँ ले आते हैं एंड उसके बाद आप वी ले गए, गुड वी किसमें चेंज हो जाएगा, अस में, बाय अस। तो गुड न्यूज़, न्यूज़ जो है वो क्या है आपका, सिंगुलर है या प्लूरल है? गुड न्यूज़ जो है वो आपका सिंगुलर है या प्लूरल है? तो गुड न्यूज़ Is expected by us. तो जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा फर्स्ट। ठीक है, आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा फर्स्ट। नेक्स्ट हम टॉपिक की बात करते हैं। नेक्स्ट है द रूम वॉज क्लीन। तो ये जो है ये अंडरस्टूड है स्टेटमेंट जो कि हमने पहले किया था। तो the room was clean, I clean the room possible नहीं है, आपने रूम साफ़ किया क्योंकि आप गए तो आपने देखा आपका रूम तो साफ़ था, तो रूम जो है वो कौन क्लीन करेगा, तो ये अंडरस्टूड है, तो क्लीनर ही करेगा, the cleaner can clean the room. तो ये आपका करेक्ट आंसर है, राइट। तो this is your correct answer. So that's it for today. See you in next video. Till then bye bye, take care.